जैहें साथी ओ, बेलकम टू सेल्फ इस्टेटी क्लासेश विस्विचेन, यूटूब स्नेल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो इसके पहले हमने कोहिलर का सूच सिध्धान्त पड़ा, प्याजे का संग्यानात्मक विकास का सिध्धान्त पड़ा, ठीके और इसकिनर का हमने किरिया प्रसूत अनुबंतन का सिध्धान्त पड़ा, अब हम पढ़ने वाले हैं बाईगोस्टकी का सिध्धान्त, ठीके, बाईगोस्टकी साबका अपने नाम सुना होगा, लेव सिमोनोविच वाईगोस्टकी है ना, लेव सिमोनोविच बाईगोस्टक इनका पूरा नाम है बाइगोस्की ने संग्यानात्मग विकास के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्दान्द का पृतिपादन किया इन्होंने संग्यानात्मग विकास का सिद्दान्द दिया प्याजे साब ने तो ये रूस के बैग्या निकते, इनका मानना है कि बच्चे अपने ग्यान का निर्माण सामाजिक अंतह के लिए द्वारा करते हैं, ठीक है, इन्होंने मानव विकास में सामाजिक सांस्कृतिक कारकों को महत्पूर माना, मानव विकास में जो सामाजिक सांस्कृतिक कारक हैं उनको महत्पूर्ण माना किसने बाईगोस्की साब ने तो यहां से आपके कई प्रस्ने के लिए रहोने बारे हैं सबसे पहला यही कि संग्यानात्मक बिकास की सामाजेक सांस्कृतिक सिद्धान्त का प्रतिपादन किसने किसने किया तो बाईगोस्की साब ने किया है न बाइगोस्की कहा के बैग गया निक थे तो रूस के बैग गया निक थे ठीक है और उन्होंने जो बच्चे अपने ग्यान का जो निर्मान है वो सामाजय कंतयक रिए द्वारा करते हैं यह किसने कहा है तो वाइगोस्की साथ सब्सक्रेदा चाहर है यह चीज़ भी आपक को महत्पूर माना है किसने वाई गोस्की सामने ये चीज भी आपको जाननी है वाई गोस्की के संग्यानात्मक बिकास के मुख तक तो कौन-कौन से हैं इसके बारे में हम जानेंगे और इन पक्चों को मोर नालेजवल जो है अदर की संग्या दी है ये याद रखते ना ठीक है और भी देखेंगे धाचा निर्माण धाचा निर्माण बच्चों के पास अवस्तित तथा असंगटित संप्रत्य होती है जबकि कुसल वेक्ति के पास संगटित तथा विवस्तित संप्रत्य होती है इन दोनों के मत संबाद के पैणासरू बच्चे के विचालभी क्रमबत तथा विवस्तित ह हो जा आती है खना निरना का महथ पुरह संभावित्विविकास बच्चा जो कर रहा है और करने की चंप रगता है कि बीच में जो जूक्ष अवसक तत्तों नहां सभावित्विकास की जो मुख तत्तों नहां में मोर नाले जेवा लदर नाचा निर्मान संभावित विकास का छेत्र है ना भासा और विचार ठीक है इस प्रकार से यहां पर हमने संभावित विकास का छेत्र की बच्चा बिना मदद की कर सकता है ना बच्चा जो छमता रख सकता है उस छमता की आदार पर संभावित विक सभाविध्विकास की चेतर की पूर्ती के लिए बच्चा अपने से कोसल माता पिता भाय बहन ये सिक्षक की सहयता लेता है वासा और विचार बालक वाथा के बल सामाजिक संप्रेशन हे तुँ स्वानिर्देश सितकार हे तुँ निर्देशन देने अपने वियोहार तुँ योजना वनाने वा मुल्यांकन करने के लिए करता है। खेल देखो इसे बालक आत्मनुसासन, आत्मसंतोष्ट, आत्मविवेद, आत्मनीमिन करन सीखता है। परीक्षा उप्यों की कुछ महतपूर्टत हैं। बाईगोस्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं। कैसे सीखते हैं। बयसकों और समबयसकों के साथ परम परसपरंता करिया के द्वारा। ये चीज़ आपको याद रठीने। ये कोस्टिन पूछा जाता है। किसके अनुसार जो है बच्चे बयसकों और समबयसकों के परसपरंता करिया के द्वारा सीखते हैं। बाईगोस्की के अनुसार संगेनात्माग बेकास का मूल कारण है। तो क्या है सामाजेक अन्योन्न करिया है। बाईगोस्की बच्चों के सीखने में इस कारण के महतपूर गूमिका मानते हैं। तो किसकी मानते हैं सामाजेक कारण की। ठीक है। बाईगोस्की साब मानते हैं। बाईगोस्की के सिद्दान्त में बिकास के इस पहलू की उपेक्चा होती है। जैबक पहिलू की बाई गोस्की के सामाजिक सांस्कितिक सिद्धान पर आधारत तो पारत पर एक सिक्षन जोना आप फ्रॉक्सीमल डेवलप्मेंट का जो प्रत्य दिया गया वो किसमे दिया बाई गोस्की द्वारा दिया गया तो यह चीज भी याद रखनी है ठीक है हम देखने वाले दोस्तों सीखने के बक्र सीखने के बक्र का आर्थ एवं परिवासा गेट्स एवं अन्ने के लुसार सीखने के बक्र अभ्यास द्वारा सीखने की मात्रा गती और उन्नती की सीमा का ग्राफ पर प्रदर्शन करते हैं सीखने के बक्र से एक question आपका बनता है इसको अच्छे से देखना है यहाँ पर देखो यह बक्र के प्रिकार दिये है कौन सा बक्र है यह चित्र की आधार पर बक्र दरसाया गया और यह उसकी बिशेष्टा सबसे पहले आता है सरल रेखिये बक्र यह उसका चित्र है इस प्रकार से सरल रेखिये बक्र है और जब समय के साथ साथ अधियम की मात्रा में समार रूप से ब्रद्दी होती है तब सरल रेखिये बक्र प्राप्त होता है ठीक है उन्नितो दर बक्र तो यह इस प्रकार से उन्नितो दर बक्र है इस बक्र में समय अत्वा प्रयासों के साथ अधिक की अधियम की मात्रा धीरे-धीरे कम होने लगती है तथा अंत में बक्र एक पठार के रूप में हो जाता है इस प्रकार से पठार के रूप में हो जाता है ये नकारात्म गती बक्र यसे नकारात्म गती बक्र भी कहते हैं उन्नतोदर बक्र को ठीक है नतोदर बक्र तो अधियम की मात्रा इस प्रकार से आप दे रहें नतोदर बक्र है इस समय अध्वा प्रयासों के साथ अधियम की मात्रा में ब्रद्धी होती है और इसे सकारात्म गती बक्र कहा जाता है तो नतोदर बक्र को सकरात्म गती बक्र उन्नतोदर बक्र को नकरात्म गती बक्र है ना मिस्रित बक्र देखो मिस्रित बक्र इस प्रकार से S टाइप का है और इसे S प्रकार का बक्र भी कहा जाता है मिस्त्रित बक्र को अगर आपसे पूचा जाए कि किस बक्र को S टाइप या S प्रकार का बक्र भी कहा जाता है तो किस बक्र को कहा जाता है तब आपका उत्रोगा मिस्त्रित बक्र को कहा जाता है ठीक है नतोदर द्वारा उन्नतोदर बकर का मिला जुला रूप होता है नतोदर तथा उन्नतोदर बकर का मिला जाला जो रूप है वो क्या है मिस्रित बकर है जिसे ऐस परकार का बकर भी कहा जाता है ठीक है तो यहाँ पर हमने दोस्तों क्या सीखे सीखने के बकर सीखे सीखन कुछ महत्पूर्ण जो फैक्स थे उनके बारे में कि बाई गोस्की के अनुसार बच्चे बैसकों और समबैसकों के साथ प्रसपरांत करिया के द्वारा सीखते बाई गोस्की के अनुसार संगेनात्मग विकास का मूल करना सामाज एक अन्योन निकरिया है बाई गोस्की बच जोन आप फ्राक्सीमल डेपलप्मेंट का प्रत्य दिया है तो बाई गोस्की द्वारा दिया गया है तो यहां पर हमने बहुत सारी चीजें देखी एक तो बाई गोस्की के सिद्दान्द के बारे में जो महत्पूर्ण थी उनके बारे में पड़ा पर दूसरा सीखने के ब